hello everyone, welcome to my channel being Pharmacist अगर आप चैनल को पहले बवर विजट कर रहें तो don't forget to subscribe the channel and make sure to press the bell icon अगर आप वेडियो पसंद आता है तो like करो, comment करो, share करो आपने सारे दोस्तों के साथ specially जो students दिल्ली से belong करते हैं उन के साथре वीडियो'S share करो एक्चुली इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे अगर आप दिल्ली के स्टूडेंट्स हो मतलब अगर आप दिल्ली के रहने वाले हो दिल्ली के रेसिदेंशल हो और आपने अगर दिल्ली से भी फाम या डी फाम कंप्लिट किया है या फिर इंडिया किसी भी स्टेट से किस वहीं से होने वाला है तो कैसे आपको एपलाई करना है इसके रिगार्डिंग होने वाला है यह वी क्योंकि हर स्टेट का जो फार्मसी काउंसिल है वह अलग है और उनका रिजिट्रेशन प्रोसस्स भी अलग है कुछ-कुछ हद तक वह एक ही है लेकिन कुछ-कुछ अलग भी स्टेट्स का जो रिजिट्रेशन प्रोसस है अल्रीड मैंने फुल तीन वीडियो बना दिया है अगर आप लोग इस किसी स्टेट से बिलॉंग करते हैं आपका प्लेलिस्ट का आप लोग जाके देख सकते हैं आपको तीन वीडियो मिल जाएंगे और इसके बाद आपकी उस प्रेटिकी सबसे आप इस वीडियो को नीची लिंक में कोमेंट करेंगे हमको इस सेट के ऊपर वीडियोच जाइए नेकस्ट तो मैं उसी कर फोकस करें कि जो भी सबसे प्रायरिटिए होगा उस पर बना दर रहूंगा ठीक है एक के बादेक लिगिसिता कि बातने सारा करना होगा दूसरा आप लोग नीव रिष्टवर करना होगा पूरे जिंदिगे के लिए जब नहीं रहुत है पहले रेजिटिसन होगा उसमें एक चार्ज लेगा उसमें कुछ डॉकुमेंटेशन वगरा कुछ नहीं चाहिए नॉर्मल सा एक बसीक रिश्टेशन है वो करेंगे आप वह वेलफेर रिश्टेशन नंबर मिल लिएने के बाद आप लोगो नीव रिश्टेशन पर अपलाई करना होगा उसको सारे तस थीन के बाद एंटेशन होगा जआ च्रिक आपद करतेशन नंबर को मिलेकर वहां पर मैं दिखा दूंगा आ 쪽 कौन सा है तो वह मिलने के बाद आपको पूछा जाएगा ठीक है तो आपको दिखाना वोगा या फिर वटाना होगा वह देते ही उनको पता चल जाएगा कि आपने यह सब कुछ ओर नोरा जो आपका डॉपमेंट से उनका उरिजीनल ले जाना होगा with two copies करके जिरॉक्स ठीक है और जो जो सब्धेटर करना है ऊके नहीं करना है सकताव करना है वो जाएगा सो और नो के पास या सब भी आप रहेंगे वहां पर उनको पास से आपको बुलाया जाएगा एक इंटर्वीव के लिए वहां पर आपको इंटर्वीव देना होगा जो कि बहुत ही सिंपली इंटर्वीव होता है एक नॉर्मल सा अगर आपको थोड़ा सा भी बेसिक जान करी है फार्मसर के बारे में सब्सक्राइब करना है थोड़ी दिर वेट करते ही आपको जो आपका सारा डॉकॉमेंट से मिल जाएंगे वरिफिकेशन के बाद इंटर्वीव के बाद जो सारा ड्रिया है आपने वह आपका सब कुछ मिल जाएगा वापस ठीक है उसके साथ-साथ आपको आपको आपका र लोग नहीं होगा ठीक है वह लेकर आप लोग चले आएंगे उसके बाद आपको मेल किया जाएगा उदिन समदेस अगो मेल भी किया जाएगा वर आपना जो रिजिस्ट्रेशन है आप लोग डाउलोड कर पाएंगे ठीक है उसको आपको प्रिंट करा लेना है कालर इन तीनों चीज़ को आपको डाउलोड करें लेना है अब यहां पर देखिए मैं दिखाऊंगा आपको प्रोसेस कैसे क्या करने सबसे पहले आप लोग देख रहें यह वाला जो पेज यहां पर आपको आना होगा यह दिल्ली फार्मसी काउंसिल में आपका जो काउंसिल है ओफिशिल वेबसाइट इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे यहां पर आके आपको कुछ नहीं करना बस अब नीचे जाएंगे तो आपको सारा कुछ मिल जाएगा पहला है वेलफेर ट्रस्ट दूसरा है न्यू रिश्टेशन तो अभी हमारा का प्टल फीज़ोने बाला है दूरिंग फोल रिजिस्टेशन अभी हम लोगों साइन करना करने के बाद मेल ऋसको कन पार्ना है यहां से आप लोग पर जाएंगे ठीक है क्लिक करना है यहां पर आप फॉस्सेंस लिए लास्ट्न लास्टनेम इमिल मोबाईल नंबर पासवड देख सेक़े एक डैश भोड़ है तो यहां पर दोनों नंबर आग पाहले तो करना हो ग βाले अलुके टि dedic hz आपको वापस से आना है पेमेंट सक्सेस्फूल हो जाएंगे यहां पर आपको एस नमबर टोज आइडिया सारे कुछ दिया जाएगा ठीक है अमांट टाइप पेमेंट स्टेटस यहां पेमेंट स्टेटस कम्प्लीट हो जाएगा तेक है ओके देन आपको करना होगा फिर से दोगामी नहीं रहा है यह आप लोग गर्जन का नाम डाल दीचे डेट बार्त मुवाइल नमबर जेंडर ब्लाड ग्रूप नाशनलिटी पास आउट ठीक है फार्मसी को सिब्सक्राइब लोग दिल्ली से पास किया है या फिर आवडर स्टेट से तो यहां पे आप लोग स्टेट का नाम आप यहां पर लिखना है फिर इनिवर्सिटी और कॉलेज नेम फिर वेरिफिकेशन टाइप और क्वालिफिकेशन फाम डी फार्म या फिर फार्म भी फार्म ठीक है यह तीनों देना है दिना आपको देना है अपका कोर्रेस्पॉन्टेंस अड्रेस मतलब जिस अड्रेस के साथ वो लोग आपका कम्युनिकेशन करेंगे और पर्मनेंट इड्रेस यह दोनों सेम भी हो सकता है ठीक है एड्यूकेशन देना है देन आपको देना है अड्रेस ऑफ हॉस्पिटल और दिस्पेंसरी और वहादर प्लेमेंट प्रिजिट ठीक है उसके बा या फिर जो 500 आवर्स का ट्रेनिंग है वो दीजिएगा और अड्रेस प्रूप अधर कार्ड बोटर कार्ड पासपोर्ट और रेश्टर एग्रिमेंट कोई भी एक चलेगा बोथ साइट दीजिएगा तो दोनों साइट को एक प्रेंट एक पीडिया बना लिए फिर उसको द हो जागी है फिर से अब डैसबोर्ट पर आजाएगा अभी आपका कुछ काम नहीं है यह भी जैसे कि मैं बताया यह दोनों हो पार्ट हो जाने के बाद दस दिन तक कुछ नहीं करना है बस दिन जैसे हो गया उसके बाद से किसी भी दिन आप लोग जा सकते आपको पहले जा स्वा मोर्च त। आफ लोग जाए और को सीदिन आपको मिल जाएंगे सारह कुछ तो आपको कुछ तिनों के अंदर अपको मैल आजाएगा और certified Ad van करके उस लॉग इन के साइड में आपका option रहेगा आईडी काड़ डाउलोड करने का एंड दोनों रेश्टेशन डाउलोड करने एक तो पहला है आपका नॉर्माल फीज फार्मासी डिश्टेशन एक है पीपी काड या फिर आईडी काड और तीसरा है जो वेलफेर सर्टिफि इसको बोलते हैं उसको अपने पीवीजी काड में प्रिंट करालोड पीवीजी काड मतलब जिनमें आधार काड या बूतर काड़ विका जो एक चाहिए का ट्राइब करें तिक हैं आपको इस थोड़ा सा जिऊ तो यह लगे तो लागे तो लाइक कमेंट शेर और चैनल को सस झाल झाल